आर्य समाज जैसी प्रतिष्ठित संस्था में भी कुछ लोगों की वजह से विवाद की स्थिति उत्पन्न होती जा रही है। यह कहीं और नहीं, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र ज़िले के चोपन नगर की है, जहाँ पर आर्य समाज और आर्य समाज से जुड़ा हुआ शिशु मंदिर विद्यालय अत्यधिक विवाद के घेरे में आ गया है। इसको लेकर के आर्य समाज के जिम्मेदारों ने कुछ लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की है। हम उसके बारे में चर्चा करें, उसके पहले आर्य समाज के बारे में कुछ जान लेते हैं। आर्य शब्द का अर्थ है श्रेष्ठ और प्रगतिशील, अर्थात आर्य समाज का अर्थ हुआ श्रेष्ठ और प्रगतिशीलों का समाज जो वेदों के अनुकूल चलने का प्रयास करते हैं, दूसरों को उस पर चलने को प्रेरित करते हैं। आर्य समाजियों के आदर्श मर्यादा पुरुषोत्तम राम और योगी राज कृष्ण हैं। महर्षि दयानंद ने उसी वेद मत को फिर से स्थापित करने के लिए आर्य समाज की नींव रखी। आर्य समाज के सब सिद्धांत और नियम वेदों पर आधारित हैं। आर्य समाज की मान्यता के अनुसार फल, ज्योतिष, जादू टोना, जनपत्री, श्राद्ध, तर्पण, व्रत, भूत प्रेत, देवी जागरण, मूर्ति पूजा और तीर्थ यात्रा मनगढ़ंत है, वेद विरुद्ध है। आर्य समाज सच्चे ईश्वर की पूजा करने को कहता है। यह ईश्वर वायु और आकाश की तरह सर्वव्यापी है। वह अवतार नहीं लेता, वह सब मनुष्यों को उनके कर्मानुसार फल देता है, अगला जन्म देता है। उसका ध्यान घर में किसी भी एकांत में हो सकता है। इसके अनुसार दैनिक यज्ञ करना हर आर्य का कर्तव्य है। ईश्वर का सर्वोत्तम और निज नाम ओम है। उसमें अनंत गुण होने के कारण उसमें ब्रह्मा, महेश, विष्णु, गणेश, देवी, अग्नि, शनि आदि अनंत नाम है। इनके अलग अलग नामों से मूर्ति पूजा ठीक नहीं है। आर्य समाज वर्ण व्यवस्था यानी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र को कर्म से मानता है, जन्म से नहीं। आर्य समाज स्वदेशी, स्वभाषा, स्वसंस्कृत और स्वधर्म का पोषक है। आर्य समाज सृष्टि की उत्पत्ति का समय चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष और इतना ही समय प्रलय काल का मानता है। योग से प्राप्त मुक्ति का समय वेदों के अनुसार इकतीस नील, दस खरब, चालीस अरब यानी एक परांत काल मानता है। आर्य समाज वसुधैव कुटुंबकम को मानता है, लेकिन भूमंडलीकरण को देश, समाज और संस्कृत के लिए घातक मानता है। आर्य समाज वैदिक समाज रचना के निर्माण और आर्य चक्रवर्ती राज्य स्थापित करने के लिए प्रयासरत है।
इस समाज में मांस, अंडे, बीड़ी, सिगरेट, शराब, चाय, मिर्च मसाले आदि वेद विरुद्ध है। आइए यहाँ बात कर लेते हैं आर्य समाज के वे दस महत्वपूर्ण नियम जिन पर आर्य समाज की पूरी आधारशिला टिकी है। पहला नियम है, सब सत्य विद्या और जो पदार्थ विद्या से जाने जाते हैं उन सब का आदि मूल परमेश्वर है। दूसरा, ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप निराकार सर्वशक्तिमान न्यायकारी दयालु अजन्मा अनंत निर्विकार अनादि अनुपम सर्वाधार सर्वेश्वर सर्वव्यापक सर्वांतारामी अजर अमर अभय नित्य पवित्र और सृष्टि करता है, उसी की उपासना करने योग्य है। तीसरा नियम है, वेद सब सत्य विद्याओं का पुस्तक है। वेद का पढ़ना पढ़ाना और सुनना सुनाना सब आर्यों का परम धर्म है। सत्य के ग्रहण करने और असत्य के छोड़ने में सर्वदा उद्दत रहना चाहिए। चौथा नियम था। पांचवा नियम है, सब काम धर्मानुसार अर्थात सत्य और असत्य को विचार करके करने चाहिए। छठवां नियम, संसार का उपकार करना इस समाज का मुख्य उद्देश्य है, अर्थात शारीरिक, आत्मिक और सामाजिक उन्नति करना। सातवां है, सबसे प्रीतिपूर्वक धर्मानुसार यथा योग्य वर्तना चाहिए। अविद्या का नाश और विद्या की वृद्धि करनी चाहिए। यह आठवां नियम है। नौवां नियम है, प्रत्येक को अपनी ही उन्नति से संतुष्ट न रहना चाहिए, किंतु सबकी उन्नति में अपनी उन्नति समझनी चाहिए। दसवां, सब मनुष्यों को सामाजिक सर्वहितकारी नियम पालने में परतंत्र रहना चाहिए और प्रत्येक हितकारी नियम पालने में स्वतंत्र रहना चाहिए। आर्य समाज का काफी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारत के पचासी प्रतिशत स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आर्य समाज ने पैदा किए। स्वदेशी आंदोलन का मूल सूत्रधार आर्य समाज ही है। स्वामी जी ने धर्म परिवर्तन कर चुके लोगों को पुनः हिंदू बनने की प्रेरणा देकर शुद्धि आंदोलन चलाया। विदेशों तथा योग जगत में नमस्ते शब्द का प्रयोग बहुत साधारण बात है। एक जमाने में इसका प्रचलन नहीं था। हिंदू लोग भी ऐसा नहीं करते थे। आर्य समाजियों ने एक दूसरे को अभिवादन करने का यह तरीका प्रचलित किया। अब भारतीयों की पहचान बन चुका है। स्वामी दयानंद ने हिंदी भाषा में सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक और अनेक वेद भाष्यों की रचना की। वस्तुतः आर्य समाजियों द्वारा की गई हिंदी सेवा अद्वितीय है। सन अठारह सौ छियासी में लाहौर में स्वामी दयानंद के अनुयायी लाला हंसराज ने दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना की। सन 1901 में स्वामी श्रद्धानंद ने कांगड़ी में गुरुकुल विद्यालय की स्थापना की। अनेक आर्य समाजी विदेशों में जाकर हिंदुओं में हिंदी भाषा और स्वातंत्र्य चेतना का प्रसार किया। आर्य समाज ने भारत को संस्कृत, हिंदी, इतिहास, विज्ञान और अन्य विषयों के हजारों उत्कृष्ट विद्वान दिए।
वेल्टाइन सिरोल नामक एक अंग्रेज ने इंडियन अनरेस्ट नामक अपनी पुस्तक में जो सत्यार्थ प्रकाश को ब्रिटिश साम्राज्य की जड़ें खोखली करने वाला और दयानंद सरस्वती को भारतीय अशांति का जन्मदाता बताया था। आइए जानते हैं कुछ और सार संक्षेप में शेष फिर उत्तर प्रदेश के सोनभद्र ज़िले के चोपन में चल रहे विवादों की चर्चा कर लेते हैं, जो आर्य समाज के अनुकूल व्यवहार नहीं कर रहे हैं। इसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने 10 अप्रैल 1875 ईस्वी को मुंबई में किया था। सिद्धांत वाक्य है, कृष्णवंतो विश्वमार्यम, विश्व को आर्य अर्थात श्रेष्ठ बनाते चलो। यह धार्मिक संगठन है। प्रमुख उद्देश्य शैक्षिक, धार्मिक शिक्षा, आध्यात्म और समाज सुधार। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। कार्यक्षेत्र संपूर्ण विश्व है। आधिकारिक भाषा है हिंदी और इसका मुख्य अंग है परोपकारी सभा। संबद्धता इसकी भारतीय है। और कुछ प्रमुख चीज़ें जो मैं आपसे बता दूँ। प्रसिद्ध आर्य समाजी जनों में स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी श्रद्धानंद, महात्मा हंसराज, लाला लाजपत राय, भाई परमानंद, राम प्रसाद बिस्मिल, पंडित गुरुदत्त, स्वामी आनंदबोध सरस्वती, चौधरी छोटू राम, चौधरी चरण सिंह, पंडित वंदे मातरम, रामचंद्र राव, के बाबा रामदेव सहित अन्य विद्वान शामिल हैं। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र ज़िले के चोपन नगर में स्थित आर्य समाज और आर्य शिशु मंदिर स्कूल पर कब्जे को लेकर विवाद अत्यंत गहरा गया है। इन दिनों अखबार की सुर्खियों में बना हुआ है। हम अखबारों की बात करते हैं। किसी अखबार ने लिखा अवैध कब्जे के मामले में जाँच शुरू, वहीं किसी अन्य अखबार ने लिखा चोपन आर्य समाज से प्रकाश दास सहित तीन लोगों का हुआ निष्कासन। विंध्य ज्योति लिखता है समाज चोपन पर अवैध कब्जा हटाने हेतु प्रदेश प्रधान ने प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा पत्र। वाराणसी से प्रकाशित दैनिक जागरण ने भी चोपन हेड से लिखा है, आर्य समाज के तीन सदस्य छह वर्ष के लिए निष्कासित। विंध्य ज्योति लिखता है समाज चोपन पर अवैध कब्जा हटाने हेतु प्रदेश प्रधान ने प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा पत्र। वाराणसी से प्रकाशित दैनिक जागरण ने भी चोपन हेड से लिखा है, आर्य समाज के तीन सदस्य छह वर्ष के लिए निष्कासित। एपीआई न्यूज़ एजेंसी की खबर, आर्य समाज चोपन पर अवैध कब्जा हटाने हेतु प्रदेश प्रधान ने प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा पत्र। विंध्य ज्योति लिखता है, आर्य समाज चोपन पर अवैध कब्जा हटाने हेतु प्रदेश प्रधान ने प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा पत्र। शीर्षक एक ही है, खबरों को अपने हिसाब से लोगों ने लिखा है। आर्य समाज चोपन पर अवैध कब्जा हटाने हेतु प्रदेश प्रधान ने प्रशासनिक अधिकारी को भेजा पत्र और प्रशासनिक स्तर पर प्रकरण की जाँच शुरू। चोपन आर्य समाज के प्रकाश दास सहित तीन लोगों का हुआ निष्कासन, यह भी अखबार की सुर्खियों में है। चोपन आर्य समाज से प्रकाश दास सहित तीन लोगों का हुआ निष्कासन। इस तरह के कई शीर्षकों से खबरें प्रकाशित हुई हैं। इसके पहले हमने बता दिया, आर्य समाज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठित संस्था है। इसके बावजूद इस आर्य समाज से जुड़े हुए वे लोग जिनकी वजह से आर्य समाज को अनावश्यक विवाद में आना पड़ रहा है और आर्य समाज के जिम्मेदारों ने उनके विरुद्ध सख्त कार्रवाई भी कर दी है, अधिकारियों को भी पत्र लिख दिया है। आइए जानते हैं वाराणसी से प्रकाशित दैनिक जागरण ने चोपन हिट से क्या लिखा है इस संदर्भ में। आर्य समाज एवं आर्य शिशु मंदिर स्कूल पर कब्जे को लेकर चल रहे विवाद पर प्रांतीय प्रतिनिधि संस्था ने सख्त कदम उठाया है। प्रतिनिधि सभा के प्रमुख देवेंद्र पाल वर्मा ने जिला प्रशासन को पत्र लिखकर पूरे मामले की जांच करने के साथ ही प्रकाश दास समेत तीन लोगों को छह वर्ष के लिए निष्कासित कर दिया है। पत्र में उन्होंने आरोप लगाया है कि आर्य समाज चोपन के प्रकाश दास ने अपने स्वजन और कुछ बाहरी लोगों के साथ मिलकर एक फर्जी और अवैध कमेटी बना रखा है, जिसके दम पर वह आर्य समाज और आर्य शिशु मंदिर स्कूल पर जबरन अवैध कब्जा किए हुए। जिला प्रशासन ने पत्र को संज्ञान में लेते हुए इसकी जांच भी शुरू करा दी है। जिला आर्य प्रतिनिधि सभा के प्रधान कपिल देव सिंह आर्य ने बताया कि पूर्व पदाधिकारी प्रकाश दास ने अपने स्वजन और कुछ अन्य बाहरी लोगों के साथ मिलकर एक फर्जी कमेटी बनाई, जिसके दम पर उन्होंने आर्य समाज और आर्य शिशु मंदिर स्कूल पर अवैध ढंग से कब्जा कर लिया। यह अत्यंत ही चिंतनीय है। इससे मुक्ति मिल, मिलनी चाहिए और इस तरह के विवादों का जन्म आर्य समाज जैसी प्रतिष्ठित संस्था में किसी भी प्रकार से नहीं किया जाना चाहिए।
ओ।